नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ विवेक। यूपी में आज यानी 28 नवंबर को होने वाली यूपी टेट की परीक्षा paper leak होने की वजह से रद्द कर दी गई है। अब ये परीक्षा अगले महीने होने की बात कही जा रही है। खबर है कि व्हाट्सएप ग्रुप पर कुछ लोगों ने paper leak किया है, जिसके बाद परीक्षा को स्थगित करना पड़ा। मामले में करीब 23 आरोपियों को अब तक गिरफ्तार किया जा चुका है, जिसके बाद से प्रदेश भर में हो रही सभी जगहों पर इन परीक्षाओं को रद्द किया गया है। मामले की जांच अब एसटीएफ को सौंप दी गई है। ऐसा पहली बार नहीं है जब योगी राज में paper leak हुआ हो। इससे पहले भी कई बार कई वजहों से परीक्षाएं रद्द हुई हैं। दरअसल Congress ने एक लिस्ट जारी की है और दावा किया है कि ये सभी एग्जाम Yogi sarkar में paper leak के चलते रद्द हो गए। Congress की जारी लिस्ट के मुताबिक 19 मार्च 2017 में पुलिस सब इंस्पेक्टर की भर्ती का ऑनलाइन पेपर हैक हुआ। फरवरी 2018 में Uttar Pradesh power corporation junior engineer का paper leak हो गया। अप्रैल 2018 में फिर से यूपी पुलिस की परीक्षा को निरस्त करना पड़ा, इसलिए कि गलत पर्चा बांटा गया। 15 जुलाई 2018 में सम्मिलित अवर अधीनस्थ सेवा चयन परीक्षा paper leak हो गया। 1 सितंबर 2018 को नलकूप ऑपरेटर का पेपर आउट हो गया। सिपाही की 41,520 सिपाही परीक्षा भर्ती का पेपर आउट हो गया। फरवरी 2018 में फिर से यूपी प्रोजेक्ट पावर कॉरपोरेशन की 2849 पदों का paper leak हो गया। एसएससी का paper leak हो गया और सरकार ने भ्रष्टाचारी चेयरमैन को 2 साल का सेवा विस्तार दे दिया। सीबीआई जांच की मांग को लेकर अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन किया, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। वहीं Congress प्रवक्ता Anshu Awasthi ने कहा है कि बीजेपी ने 70 लाख नौकरियों का वादा किया था, लेकिन मार्च 2017 जब से बीजेपी की सरकार का गठन हुआ, सिर्फ और सिर्फ भर्ती परीक्षा के प्रश्न पत्र आउट होते रहे, लीक होते रहे। वहीं मायावती ने भी Yogi sarkar पर तंज कसा। मायावती ने लिखा, जिस प्रकार सपा सरकार में नकल आम बात होती थी, उस प्रकार भाजपा सरकार में भी paper leak होने से यूपी में शिक्षकों की भर्ती की परीक्षा रद्द हो जाना अति गंभीर मामला है। करीब 21 लाख परीक्षार्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करना उचित नहीं। मायावती ने एक और ट्वीट में लिखा, यूपी सरकार इस ताज़ा घटना को पूरी गंभीरता से लेकर इसकी अतिशीघ्र उच्च स्तरीय जांच कराए और दोषियों को सख्त कानूनी सजा सुनिश्चित करे और आगे यथाशीघ्र इस परीक्षा को सुचारू रूप से कराने की पुख्ता व्यवस्था सुनिश्चित करे। बीएसपी की ये मांग है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।